हमारा चैप्टर है Mahatma Gandhi and the nationalist movement, right बच्चे? तो जैसे कि महात्मा गांधी ने एक बात कही थी कि अगर तुम बदलाव लाना चाहते हो तो पहले खुद बदलिए, तब जाकर के तुम बदलाव ला सकते हो। तो गांधी जी ने वही करके दिखाया, राइट? तो गांधी जी सत्य और अहिंसा के साथ हमेशा डटे रहे थे और आखिरी टाइम तक जो उन्होंने पहला जो स्टार्टिंग में ही जो दो हथियार, जो दो बड़े हथियार अपने साथ लेकर चले थे, सत्य और अहिंसा, यानी कि ट्रुथ और नॉन वायलेंस, उसी के साथ में बड़े से बड़े आंदोलन को उन्होंने सक्सेसफुली लॉन्च किया और उसमें सफलता भी प्राप्त की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा ये आज का सेशन, ठीक है बच्चा? तो यहाँ पर है Gandhi ji, beginning of the Gandhian era. तो बच्चे इस चैप्टर को गांधीयन एरा क्यों कहा जाता है? देखो, जब गांधी जी आ, इंडिया आते हैं, कब आते हैं? 1915 में। कब आते हैं ये तो हमें पता ही है कि गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया कब आते हैं, तो वो आते हैं 1915 में, ठीक है। कहां से आते हैं? 9 जनवरी। अगर पूछ भी लिया जाए, मान लीजिए अगर आपसे पूछ भी लिया जाए कि डेट क्या होगी, 9 जनवरी 1915 को गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया आते हैं, ठीक है। रिटर्न टू, ठीक है, रिटर्न टू इंडिया। तो गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस आते हैं फ्रॉम फ्रॉम साउथ अफ्रीका, ठीक है। तो यहां से गांधी जी जब इंडिया में एंटर होते हैं तो उन्होंने देखा कि इंडिया की सिचुएशन जो पहले छोड़कर गए थे उससे बहुत ज्यादा उनको चेंज लगी। तो एक चेंज तो उनको अच्छा लगा और एक चेंज लगा उनको बुरा। अब वो अच्छा चेंज क्या था कि पॉलिटिकली इंडिया बहुत आगे बढ़ गया है, पॉलिटिकली इंडिया बहुत आगे बढ़ गया है, मतलब पॉलिटिकली पॉलिटिकल एक्टिविटीज इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा होने लगी है। लोग अपने राइट्स को लेकर, लोग लोग अपने अपने अधिकारों को लेकर अवेयर हो गए हैं और वो ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ आवाज उठाने लगे हैं। ये बात तो उनको अच्छी लगी, लेकिन बुरी बात कहां पर लगती है? बुरी बात लगती है कि इंडियंस के ऊपर जो अत्याचार किया जा रहा था, जो उनको एक्सप्लॉयट किया जा रहा था, वो बात उनको बुरी लगती है। और इसी को लेकर के गांधी जी ने डिसाइड कर लिया कि मुझे अब अपने इंडिया को आजाद कराना, चाहे मुझे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। तो गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में बच्चे सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट किया था, जो वहां पर रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, रंग भेद की जो नीति हो रही थी, तो गांधी जी ने वहां पर सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट किया था। इसके थ्रू गांधी जी को वहां पर सक्सेस मिलती है और सक्सेस मिलते जब वहां पर ये रंग भेद की नीति बिल्कुल खत्म हो जाती है तो वो वापस अपने इंडिया आते हैं 1915 में। इसी दिवस को 9 जनवरी 1915 को, यानी कि 9 जनवरी को ही हर साल हम प्रवासी दिवस के रूप में इंडिया में उसको सेलिब्रेट करते हैं, ऐसा माना जाता है, ठीक है। अब क्या करते हैं, बिगिनिंग करते हैं। Some time in history nationalist and the individual with his contribution is. देखो ये तो हम सभी जानते हैं कि गांधी जी का कितना बड़ा रोल रहा है हमारी इंडियन फ्रीडम में। वैसे तो सभी का रहा है, बहुत सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर थे जिनका रोल अपनी जगह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। अगर हम बात करें कि इसकी भगत सिंह की बात करें, हम सुभाष चंद्र बोस की बात करें, हम जवाहरलाल नेहरू की, तो ऐसे बहुत बड़े बड़े लीडर थे जिनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है हमारी इंडियन फ्रीडम में, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि गांधी जी की बात हो रही है और टॉपिक का नाम भी गांधीयन एरा है या Gandhi ji and the nationalist movement है, इसलिए हम थोड़ा सा गांधी जी पर फोकस करते हैं। तो जैसा कि हमें पता है कि गांधी जी का बर्थ सेकेंड अक्टूबर 1869 को पोरबंदर गुजरात में होता है, ठीक है। उनका बचपन का नाम मोहनदास करमचंद था, करमचंद गांधी था। तो ये तो हम बचपन से ही आ, आ, सीखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, पढ़ते आ रहे हैं। तो गांधी जी बैरिस्ट्री करने के लिए साउथ अफ्रीका चले जाते हैं, राइट। साउथ अफ्रीका से रिटर्न होते हैं वो 1915 में, 1915 में, जनवरी 1915 में। आफ्टर द लीडिंग, जब वो यहाँ पर आते हैं, इंडिया की सिचुएशन को देखा, तो वो सबसे पहले आकर के अपने पॉलिटिकल मेंटोर से मिलते हैं। उनके पॉलिटिकल मेंटोर कौन थे? उनके पॉलिटिकल मेंटोर थे, पॉलिटिकल मेंटोर का मतलब होता है राजनीतिक गुरु, जो उनको राजनीति के बारे में बताते थे। कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले से मिलते हैं और वो आगे का प्लान आउट करते हैं। तो गोपाल कृष्ण गोखले की एडवाइस पर उनको बोला गया कि तुम अभी थोड़ा सा रुको, अभी अभी आए हो, चीजों को थोड़ा सा ऑब्जर्व करो, एक दो साल जो है चीजों को देखो, कहाँ पर क्या कमी तुम्हें नजर आ रही है और हम उसके लिए क्या कर सकते हैं। तो तुम अभी थोड़ा सा विजिट करो, ऑब्जर्व करो चीजों को, फिर बाद में हम उसको प्लान आउट करेंगे। तो गांधी जी ने अपने पॉलिटिकल मेंटोर की बात मानी और पूरे मतलब इंडिया को विजिट करना स्टार्ट कर दिया कि कहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम है, उसको किस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी दौरान गांधी जी को 1916 में, 15 में वापस आते हैं, गांधी जी को 1916 में एक ऑफर आता है, एक इनविटेशन आता है। कहां से, कहां से इनविटेशन आता है? तो ये आता है बच्चे बीएचयू से। कहां से इनविटेशन आता है? बीएचयू से। हाँ, ये वही बीएचयू है, हिंदू बनारस हिंदू कॉलेज यूनिवर्सिटी, वहीं से इनको इनविटेशन आता है क्योंकि उनकी ओपनिंग होनी थी, इनोग्रेशन के ऊपर उनको जाना था। और गांधी जी जाते हैं 1916 में बीएचयू की ओपनिंग के लिए। वहां पर इन्होंने अपनी पहली पब्लिक अपीयरेंस दी थी, मतलब कि अपनी फर्स्ट पब्लिक अपीयरेंस गांधी जी लोगों के सामने पहली बार आए और वहां पर उन्होंने स्पीच दी थी लोगों को। तब जाकर लोग जो है वो ज्यादा से ज्यादा लोग गांधी जी को जान पाए, क्योंकि इससे पहले लोग कम जानते थे, क्योंकि विदेश में रहे थे तो गांधी जी को इतना जानते नहीं थे, कुछ ही हमारे पॉलिटिकल लीडर जानते थे। और फिर उसके बाद तो जब गांधी जी स्पीच देने लगे और गांधी जी उनके काम आने लगे तो धीरे धीरे गांधी जी पॉपुलर होने लगे। 1916 की बात होती है जब गांधी जी बीएचयू की ओपनिंग के लिए गए थे तो पब, फर्स्ट पब्लिक अपीयरेंस उनकी वहां होती है, ठीक है। और गांधी जी ने यहाँ पर जैसे कि उन्होंने साउथ अफ्रीका में ये जो सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट किया था, ऐसे ही वो क्या करते हैं कि इसी दौरान जब ये स्पीच डिलीवर कर रहे थे और जब बीएचयू की ओपनिंग के लिए गए हुए थे वहां पर बिहार में, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि उनको प्रॉब्लम्स पता चलती हैं कि बिहार के लोगों ने उनको बताया कि बिहार चंपारण मूवमेंट में कि एक वो थे पर्सन थे राजकुमार, जिन्होंने उनको बताया कि यहाँ पर ये प्रॉब्लम चल रही है कि किसानों से जबरदस्ती इंडिगो की प्लांटेशन करवाई जा रही है और वो इंडिगो की प्लांटेशन जो होती है वो हेल्थ वाइज भी बहुत नुकसान करती है और साथ साथ में फर्टिलिटी को भी तो खराब करती करती है, ठीक है। क्योंकि इंडिगो का जो प्लांट होता है ना बच्चे, वो सॉइल की सारी फर्टिलिटी को ऑब्जर्व कर लेता है। उससे उसके लिए उसकी फर्टिलिटी को दोबारा इंक्रीज करने के लिए जमीन को, लैंड को तीन चार साल के लिए छोड़ा जाता है। अब उस सिचुएशन में किसान जो टोटली डिपेंड करते हैं एग्रीकल्चर पर, वो तीन चार साल में क्या करेंगे, वो तो बिल्कुल बेरोजगार हो जाएंगे। तो उनको बहुत नुकसान का सामना करना पड़ रहा था, बहुत प्रॉब्लम को उन्होंने फेस करना पड़ रहा था। तो इसके लिए वो अपनी प्रॉब्लम्स को लेकर गांधी जी के सामने जाते हैं और गांधी जी ने फर्स्ट अपना मूवमेंट इंडिया के अंदर, मैंने क्या कहा, गांधी जी का फर्स्ट मूवमेंट इंडिया के अंदर कौन सा था, चंपारण सत्याग्रह मूवमेंट। चंपारण सत्याग्रह मूवमेंट कहां पर होता है बच्चे, ये होता है बिहार में, ठीक है। कहां पर होता है, बिहार में, <clears throat> राइट। तो यहां पर उन्होंने देखा कि लोग किस तरह से आ, आ, लोगों को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, उनसे जबरदस्ती अफीम की खेती करवाई जा रही है, जो कि बिल्कुल ही एक कह सकते हैं इनजस्टिस है। तो गांधी जी ने तीन back to back movement launch किए। कौन कौन से, चंपारण मूवमेंट लॉन्च करते हैं, ये सारी बातें आगे बताऊंगी। चंपारण मूवमेंट, खेड़ा मूवमेंट और अहमदाबाद मिल वर्कर मूवमेंट्स। तब जाकर गांधी जी जो है वो पूरे ना सिर्फ इंडिया में बल्कि बाहर के देशों में भी गांधी जी जो बैक टू बैक मूवमेंट लेकर आते हैं, तीन सत्याग्रह मूवमेंट लेकर आए थे, इससे वो नेशनल हीरो कहलाते हैं। इसके बाद वो नेशनल हीरो कहलाने लगे, राइट। तो Gandhi ji made freedom struggle national movement representative the masses, right. Gandhi ji अकेले नहीं चलते थे, वो लोगों को अपने साथ लेकर चलते थे, यानी कि लोगों की डिमांड को ध्यान में रखकर अपने मूवमेंट को लॉन्च करते थे कि लोगों की डिमांड ये है और हमें इस तरीके से मूवमेंट को लॉन्च करना। पॉलिटिकली नॉलेज बहुत थी उनको, ठीक है। तो movement transition from elite to the peasant. अब ये मूवमेंट, इनके जो मूवमेंट लॉन्च होते हैं, उन्होंने बड़े बड़े आंदोलन जो चलाए थे, उसमें किसान क्या, गरीब क्या, अमीर क्या, छोटे बड़े बूढ़े सब लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं, right. And the encompassed every section of the society. तो सोसाइटी के हर सेक्शन से गांधी जी के मूवमेंट में ये लोग पार्टिसिपेट करते हैं। People started the venturing, Gandhi ji refers to him as the Mahatma. तो गांधी जी को लोग महात्मा के नाम से जाने। अब ये महात्मा की उनको टाइटल किसने दी थी, महात्मा की टाइटल किसने दी थी, सर रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। पहले तो वो सर लगाते थे क्योंकि उनको टाइटल दी गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा। फिर जब वो जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलता है तो ये सर की टाइटल को वापस उनको थ्रू आउट कर देते हैं, वापस उनको दे देते हैं और फिर रह जाते हैं रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्हें महात्मा की उपाधि दी और ये लोगों के बीच में भी महात्मा कहलवाने लगे। People people started appreciating the fact of the Mahatma Gandhi lived like them. अब लोग जो है गांधी जी को अप्रिशिएट करने लगे, गांधी जी की प्रशंसा करने लगे, क्योंकि गांधी जी के तीन बैक टू बैक मूवमेंट से उनको वहां पर राहत मिलती है। कैसी राहत मिलती है, उनकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे होता है कि चंपारण मूवमेंट में उन्होंने इंडिगो की जो प्लांटेशन होती थी उसको बंद करवाया। फिर नेक्स्ट होता है कि अहमदाबाद मिल वर्कर्स में क्या होता है कि मिल वर्कर्स की कंडीशन को, जो उनकी वर्किंग कंडीशन थी उसमें सुधार किया, और जो खेड़ा मूवमेंट पीजेंट्स पर जो रेवेन्यू टैक्स इतना हाई इंपोज किया हुआ था उसको रिड्यूस करवाया। तो इससे गांधी जी लोगों के बीच में पॉपुलर हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है Gandhi ji went among the people. Gandhi ji जब लोगों के बीच में जाते थे तो एक तो उनका बहुत ही कहते हैं ना कि simple living and the high thinking का कंसेप्ट लेकर चलते थे, सादा जीवन उच्च विचार। तो Gandhi ji appreciating that fact, Gandhi ji lived like them, dressed like them. Gandhi ji उन्हीं की तरह जीवन व्यतीत करते थे, उन्हीं की तरह ड्रेस पहनते थे, ठीक है, स्पोक देयर लैंग्वेज, उन्हीं की तरह उन्हीं की लैंग्वेज में बात किया करते थे, हमेशा उनके साथ खड़े रहते थे, एम्पथाइज विद देम, उनके साथ उन सहानुभूति रखते थे, ठीक है, एंड आइडेंटिफाई विद देम, लोगों को पहचानते थे। Gandhi ji went to among the people simple dhoti and and the loin clothes. तो गांधी जी सिंपल धोती में कि जब मेरे इंडियंस को कपड़े नहीं मिल रहे हैं पहनने के लिए तो मैं क्यों पहनूं, तो गांधी जी एक सिंपल धोती में रहते थे और एक लाठी उनके हाथ में होती थी, ये उनका ड्रेसिंग सेंस था, ठीक है। He spend some part of each day working, और वो हर दिन हर दिन चरखा जो व्हील वो जो होता है ना, चरखा होता है, उसको काटने का काम करते थे। चरखा encourage with the national to do likewise. उस चरखे से क्या होता था बच्चे, कॉटन को जो ना स्पिन किया जाता था, फिर उसे थ्रेड बनाई जाती थी, कॉटन को स्पिन किया जाता था, राइट। कॉटन बॉल से उसको प्लग किया, ठीक है, उससे कॉटन निकाली और फिर उस कॉटन से थ्रेड बनाने का काम किया जाता था, किसमें, स्पिनिंग व्हील पे, मतलब चरखे पे, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि background of the national movement 1917 में। अभी मैंने क्या कहा था कि गांधी जी के तीन बड़े नेशनल मूवमेंट थे स्टार्टिंग के, कौन कौन से थे? सेवन, 1917 में, 1917 में Gandhi ji successfully led the Champaran movement. तो गांधी जी सक्सेसफुली चंपारण मूवमेंट को लॉन्च करते हैं, जो कि गांधी जी की पहली सफलता थी। कहां पर थी बच्चे ये? 1917 में चंपारण। चंपारण कहां पर है? बिहार में। तो गांधी जी बिहार में अपना पहला सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च करते हैं। Thought his movement wanted to seek the security of the peasant and their freedom to cultivate the crop of their choice. कि वो अपनी चॉइस से अपने खेतों में एग्रीकल्चर करेंगे, क्रॉपिंग करेंगे, ठीक है। इन 1980, ये कितना है? 17 है, अब क्या आ गया? 1980। बच्चे यहां से आपके डेट वाले क्वेश्चंस बहुत बनेंगे, इसलिए इस क्वेश्चन की एक भी डेट मत छोड़ना कि आप अगर एक डेट भूल गए ना तो पूरी कहानी गड़बड़ा जाएगी। जैसे चेन होती है ना, चेन की एक एक जो उसका जो बीच का पोर्शन होता है कि एक मीडिएटर जो उन दोनों को जोड़ती है, अगर वही खराब हो गया, एक निकल गया एक पार्ट, तो इसका मतलब पूरी जो माला है, पूरी चेन है, वो बिखर जाएगी। तो आपको अभी मैंने क्या कहा, गांधी जी 1915 में इंडिया आए थे, 1916 में बीएचयू की ओपनिंग हुई थी, 1917 में चंपारण मूवमेंट हुआ था, अब आ गया है 1918। तो हम सीक्वेंस में चलेंगे, ठीक है, सीक्वेंस में चलेंगे। 1980 ही strike the demanding for the better working condition. तो गांधी जी ने 1918 में, 1918 में अहमदाबाद मिल वर्कर्स की वर्किंग कंडीशन को, जो लगातार छः छः अठारह सोलह सोलह अठारह अठारह घंटे काम किया करते थे, अब उनके वर्किंग आवर्स को कम करवाया गया और जो उनकी डिमांड थी कि सैलरी वेजेस जो भी मिलती थी उनको इंक्रीज करवाने की, तो गांधी जी ने उनको भी इंक्रीज करवाया। ठीक है, इतना नहीं लेकिन हाँ ब्रिटिशर्स उसने थोड़ा सा उसको हाइक पर ले गए और गांधी जी थोड़ा सा उसको डाउन में लेकर आए। ठीक है, नाउ नेक्स्ट वन कि movement of asking that the state of the remission the taxes Kheda. अब खेड़ा में मूवमेंट चलाते हैं 1918 में। बच्चे 1918 में 1918 में दो मूवमेंट सत्याग्रह मूवमेंट चलाए गए थे, सेम ईयर था, ईयर सेम था, कौन कौन से, लेकिन मूवमेंट अलग अलग थे। एक तो था अहमदाबाद मिल वर्कर्स जिसमें वर्किंग कंडीशन को सुधारा गया, एक था 1918 में खेड़ा मूवमेंट। अब ये खेड़ा मूवमेंट में क्या था, किसानों पर लैंड रेवेन्यू टैक्स बहुत ज्यादा हाई इंपोज किया हुआ था, तो उसको थोड़ा सा कम करवाया। ठीक है, during the first world war, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब होती है, पहला विश्व युद्ध होता है 1914 से 1918 तक। The British government institute the censorship that press and the permitted detention without the trial. अब ये क्या होता है कि 1914 से 1918 ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही थी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के खत्म होने के बाद देखा कि इंडिया में बहुत सी पॉलिटिकल एक्टिविटी हो रही है, पॉलिटिकल लीडर्स आगे आकर के उनको लीड कर रहे हैं, मूवमेंट चला रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इसको दबाना बहुत जरूरी था। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, ब्रिटिश पार्लियामेंट से एक अथॉरिटी लेकर आई कि हमें इंडियंस को सरप्रेस करने का, उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटी को दबाने का हमें एक पावर दे दीजिए, हमें एक अथॉरिटी दे दीजिए। ब्रिटिश पार्लियामेंट की तरफ से वो अथॉरिटी लेकर आए। अब वो अथॉरिटी क्या थी, वो अथॉरिटी थी रॉलेट एक्ट। क्या थी? रॉलेट एक्ट। तो बच्चे इस रॉलेट एक्ट के थ्रू क्या किया गया था, ठीक है, मैं यहां पर लिख देती हूँ रॉलेट एक्ट। बच्चे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये रॉलेट एक्ट, ये रॉलेट एक्ट इतना इंपॉर्टेंट है कि इस रॉलेट एक्ट को जो कि 1919 में लागू किया गया था, 1919 में, मैंने क्या कहा 14 से लेकर 18 तक, 1914 से 18 तक ये मूवमेंट चल रहा था, मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही थी। तो जब ये खत्म हो जाती है तो 1919 में जब देखा ईस्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी ने कि यहाँ पर पॉलिटिकल एक्टिविटीज बहुत हो रही हैं, तो इसको रोकने के लिए वो एक तरह की शक्ति लेकर आते हैं, एक तरह की पावर ब्रिटिश पार्लियामेंट से लेकर आते हैं कि हमें इंडियन पॉलिटिकल की पॉलिटिकल एक्टिविटीज को सप्रेस करने के लिए हमें अथॉरिटी चाहिए, आपकी तरफ से परमिशन चाहिए। ठीक है, दे दिया उन्होंने। तो एक तरह का ये था कि उस, उस एक्ट के दौरान, उस एक्ट के अंडर में क्या-क्या चीजें थी कि इंडियन प्रेस अब उनकी परमिशन के बिना कोई आर्टिकल पब्लिश नहीं करेगी। जब तक वो आर्टिकल सेंसरशिप से पास नहीं हो जाता है तो वो कोई आर्टिकल न्यूज़पेपर वगैरह में नहीं पब्लिश करेगी। दूसरी बात कि कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी करने से पहले उनको 10 बार सोचना पड़ेगा कि इसका वो क्या होगा, इसका आ, क्या बोलते हैं, आ, इसकी पनिशमेंट कितनी ज़्यादा हो सकती है उनके लिए, उनके लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर उनको पनिश किया जा सके। थर्ड में बात आती है कि बिना किसी सबूत के, ट्रायल के बेस पर, यानी कि सिर्फ डाउट के बेस पर उनको अरेस्ट करके उन्होंने उनको प्रेजेंट कर दिया था। तो ये एक ऐसी पावर उनके हाथ में लग गई थी जिससे हजारों लोगों को, यानी कि पॉलिटिकल लीडर को प्रेजेंट कर दिया गया, जेल में बंद कर दिया गया, वो भी बिना किसी सबूत के। अब ये सोचो कि कोई जब तक सबूत ना हो तो किसके बिहाफ पर उन्होंने उनको जेल में डाला। ये तो पूरे इंडिया में इसको अनजस्टिस करार दिया गया कि ये तो सरासर अन्याय किया गया है भारतीयों के साथ में, इसीलिए इसको इसीलिए इसको ब्लैक एक्ट के रूप में भी माना जाता है, इसीलिए इसको ब्लैक एक्ट भी कहा गया है, ठीक है, इसीलिए इसको काला कानून भी कहा गया है। क्वेश्चन वन मार्क में आएगा कि काला कानून किसको कहते हैं, ब्लैक एक्ट, तो रोलेट एक्ट को कहते हैं। रोलेट एक्ट की दो बातें याद रखना, एक तो सेंसरशिप, यानी कि कोई भी इंडियन प्रेस बिना उनकी परमिशन के कोई आर्टिकल पब्लिश नहीं कर सकती है। दूसरी बात, ट्रायल के बेस पर, ट्रायल के बेस पर सिर्फ संदेश के संदेह के बेस पर, यानी कि डाउट के बेस पर उनको दो साल के लिए प्रेजेंट कर दिया जाता था, ठीक है। तो ये पूरी एक्टिविटी थी किसकी, ये थी रोलेट एक्ट की, राइट। अब हम चलते हैं आगे की तरफ, Khilafat and the non cooperation movement. अब ये खिलाफत मूवमेंट की एंट्री क्या होती है बच्चे, नाइनटीन नाइनटीन यानी कि जब ये रोलेट एक्ट पास हो चुका था तो 1920 की बात है, 1920 की बात है। 1920 में क्या होता है, <clears throat> नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी में, नाइनटीन नाइनटीन या 1920 में, तो इसको आप इस तरह से लिखिए, डबल इसमें 19 19 20, ठीक है बच्चे। तो इसमें क्या हो रहा था, देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में आ, दो पार्टी लड़ रही थी, ठीक है, तो उन्हीं के बीच में आ, ये वॉर हो रही थी पूरी। तो एक तरफ थी तो एक्सिस पावर, एक तरफ थी अलायंस पावर। एक्सिस पावर की तरफ जर्मनी लीड कर रहा था, जिसको जिसका साथ दे रही थी कौन, जिसका साथ दे रहे थे जापान और इटली, ठीक है, और क्या था, जापान, इटली और आपका ये ऑटोमन एम्पायर, ये सारे हीरोशिमा थे, नागासाकी थे, ये सारे के सारे इस वाले पार्ट में थे, जर्मनी वाले पार्ट में। दूसरी तरफ कौन कौन से दिग्गज कंट्री थी, रशिया था, फ्रांस था, ब्रिटेन था, यूएस था, इस तरफ ये सारी बड़ी बड़ी कंट्रीज थी। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या होता है कि ये हार जाते हैं, जर्मनी हार जाती है, और जर्मनी का जो साथ दे रहे थे वो भी सारे हार जाते हैं। तो मैंने एक वर्ड कहा ना आपको, मैंने एक कंट्री का नाम बताया जिसका नाम था ऑटोमन एम्पायर, जिसका नाम क्या था, ऑटोमन एम्पायर। इस ऑटोमन एम्पायर के एक खलीफा थे, इस ऑटो ऑटोमन एम्पायर के एक खलीफा थे, राइट। खलीफा कौन होता है, खलीफा होता है इस्लामिक उसमें रिलीजियस में जो उनके स्पिरिचुअल हेड होते हैं उसको खलीफा कहा जाता है। उनके जर्मनी के का साथ देने से जर्मनी हार गई तो उनके ऊपर एक पेनल्टी लगाई गई, जो भी जर्मनी का साथ दे रही थी, जर्मनी पर भी और उसका साथ देने वाले पर भी एक तरह का हर्जाना, पेनल्टी, जुर्माना लगा दिया गया।
कि जितना भी नुकसान हुआ है वो सारा का सारा अब तुम पे करोगे, जितना हमारा नुकसान हुआ है, ये बोला जीती हुई कंट्री ने, ठीक है। अब इस तरह की टेंशन को देखकर जो ऑटोमन एम्पायर के रूलर थे, जिसको खलीफा कहा जाता था, स्पिरिचुअल हेड भी थे, तो मुस्लिम कम्युनिटी अपने रूलर को, अपने खलीफा को टेंशन में नहीं देखना चाहती थी क्योंकि उन पर मुसीबत पड़ी थी और वो अपने इस खलीफा को, अपने इन खलीफा को प्रॉब्लम में नहीं देख सकते थे। इसके लिए उन्होंने एक कमेटी बनाई जिसको कहा जाता है खिलाफत कमेटी। जिसको क्या कहा जाता है? जिसको कहा जाता है खिलाफत कमेटी, ठीक है। तो इस खिलाफत कमेटी में, इस खिलाफत, पहले तो कमेटी बनेगी, जैसे कमेटी बनती है, कोई पार्टी बनती है ना, इस तरह से खिलाफत कमेटी बनी। खिलाफत का मतलब होता है खिलाफ, कि हमने जीती हुई कंट्री के खिलाफ अब एक्शन लेना है, राइट। अब ये एक्शन जो है वो कमेटी से वो मूवमेंट कब वो डिक्लेयर हो जाता है, जब उनके ऊपर स्पिरिचुअल हेड के ऊपर जब प्रॉब्लम आई, तो यहाँ पर दो ब्रदर्स थे, टू ब्रदर्स थे जिसको अली ब्रदर्स कहा जाता है। उन्होंने क्या किया, इस खिलाफत कमेटी के वो लीडर थे, ठीक है। अब वो लीडर अगर किसी चीज को इनिशिएट कर रहे हैं और मूवमेंट लॉन्च करना चाहते हैं, मूवमेंट में तो सारी जनता आ जाएगी ना, मैक्सिमम जनता, मैक्सिमम उसको वो पार्टिसिपेट करेंगे, लोग पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन अब वो लोग आएंगे कहाँ से, क्योंकि मुस्लिम तो माइनॉरिटी पर थे, मुस्लिम तो संख्या में कम थे। अब उनको हिंदुओं की हेल्प चाहिए थी। तो ये टू ब्रदर्स जो थे, कौन, मोहम्मद अली और शौकत अली, ये अली ब्रदर्स जाते हैं गांधी जी के पास प्रपोजल लेकर के कि तुम हमारा साथ दो और हम भी तुम्हारा साथ देंगे जब तुम मूवमेंट स्टार्ट करोगे। गांधी जी इसी गोल्डन चांस की उसमें बैठे हुए थे, इसी गोल्डन चांस के लिए बैठे हुए थे, मतलब इंतजार कर रहे थे, वेट कर रहे थे कि कब ये हिंदू मुस्लिम को यूनाइट करने के लिए उनके पास एक गोल्डन चांस आएगा, और यही उनको मिल जाता है। तो गांधी जी ने फटाफट से उनकी बात करवाई, किसके, हमारे कांग्रेस लीडर से। कांग्रेस लीडर के साथ में ये प्रपोजल रखा, उनके सामने प्रपोजल रखा जाता है आ, कि हमें खिलाफत मूवमेंट में मुस्लिम्स का साथ देना चाहिए, अली ब्रदर्स का साथ देना चाहिए। तो सब लोग एग्री हो जाते हैं, कांग्रेस पूरी की पूरी कांग्रेस पार्टी एग्री हो जाती है और इस तरह से हिंदू मुस्लिम यूनाइट होकर खिलाफत मूवमेंट को पार्टिसिपेट करती है और उनको सक्सेस मिलती है, ठीक है। According to Gandhi ji, extremist the non-cooperation movement, Khilafat movement and the two major religious community, Hindu and Muslim, could collectively bring end of the end to colonial period. सिर्फ हिंदू और मुस्लिम की यूनिटी से ही, उनकी एकता से ही हम इस कॉलोनियल पीरियड को हटा सकते हैं, इसको खत्म कर सकते हैं, ब्रिटिशर्स के रूल को इंडिया से खत्म कर सकते हैं, ठीक है। तो गांधी जी ने क्या किया, non cooperation movement, non cooperation movement nineteen, nineteen twenty, Khilafat movement, ये दो मूवमेंट जब लॉन्च होते हैं तो एक बड़े लेवल पर एक मास मूवमेंट बन जाता है ये, राइट। मास मूवमेंट किसको कहते हैं, जिसमें भारी से भारी जनता, मतलब एक बड़े लेवल पर जनता पार्टिसिपेट करती है, उसको क्या बोलते हैं, उसको मास मूवमेंट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि सॉल्ट सत्याग्रह। अब ये सॉल्ट सत्याग्रह क्या था, ये सॉल्ट सत्याग्रह क्या था? इस बीच में अभी मैंने क्या किया, अभी मैंने क्या कहा कि गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट, ये सारे वो कर दिए थे। तो पहले बात अगर मैं करूं किसकी, नॉन कॉपरेशन की, तो नॉन कॉपरेशन का मतलब ही क्या होता है? नॉन कॉपरेशन का मतलब होता है 1920-21। तो नॉन कॉपरेशन मतलब कि हमें नॉन कॉपरेशन मतलब हमें किसी भी तरीके से ब्रिटिशर्स का साथ नहीं देना। नॉन कोऑपरेशन, कोऑपरेशन का मतलब होता है अस मतलब सहयोग, और इसमें नॉन लगा दिया तो वो असहयोग आंदोलन होगा कि हमें ब्रिटिशर्स का किसी भी तरीके से साथ नहीं देना है, उनके हर काम को हमें मना कर, मना करना होगा, राइट। तभी जाकर के वो समझ पाएंगे कि अब इंडियंस हमारे खिलाफ हो गए हैं और हमारे खिलाफ आवाज उठानी स्टार्ट कर दी है, अब वो दब्बू दब्बू टाइप के नहीं रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया और आ, क्या करते हैं गांधी जी के कहने पर तो जो भी सरकारी कर्मचारी थे, जो भी गवर्नमेंट ऑफिसेज में रिक्रूट रिक्रूटेड थे, पोस्टेड थे, तो उन्होंने सबसे पहले अपनी गवर्नमेंट ऑफिसेज से इस्तीफा दे दिया, रिजाइन दे दिया, राइट। लॉयर्स ने लीगल एक्टिविटीज कर, बंद कर दी, स्कूल और कॉलेजेस में बच्चों ने जाना मना कर दिया, ठीक है, अब हम नहीं जाएंगे, तो वहां पर ताले लग गए। शॉपकीपर्स ने अपनी शॉप शट डाउन कर दी, रेलवे जो वर्कर्स थे उन्होंने स्ट्राइक कर दी कि हम लोग रेलवे का काम नहीं करेंगे। इस तरह से भारी नुकसान का सामना उठ आ, करना पड़ा किसको, ईस्ट इंडिया कंपनी को, यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को। काफी नुकसान होता है, ठीक है, काफी नुकसान होता है। लेकिन बच्चे इसी बीच क्या होता है, 1922 में, 1922 में क्या होता है, यहाँ पर चौरी चौरा इंसिडेंट होता है। अब ये चौरी चौरा इंसिडेंट मैं क्यों बता रही हूँ, क्या ये गांधी जी के उसमें है चौरी चौरा इंसिडेंट? बिल्कुल है बच्चे। चौरी चौरा इंसिडेंट क्या था, जिसमें आ, हमारे इंडियंस ने, क्योंकि देखो दो पार्टी बनी हुई थी ना कांग्रेस में भी, एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे और मॉडरेट लीडर थे। एक्सट्रीमिस्ट कहते हैं जैसे कि हमें क्विक रिजल्ट चाहिए होता है, अभी के अभी एग्जाम दिया हमने और कल ही ऐसा लगता है कि हमारा रिजल्ट अभी आ जाए। एक तो वो होता है कि क्विक रिजल्ट चाहते हैं तो उसको एक्सट्रीमिस्ट बोलते हैं। एक होता है मॉडरेट कि शांति से, तसल्ली से, वो बहुत ही ज़्यादा शांति प्रिय होते हैं, एग्रेसिव नहीं होते। जैसे आजकल हम बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर के एक्साइटेड हो जाते हैं ना, तो उनके अंदर वो पेशेंस था। दो तरीके थे। तो गांधी जी हमेशा अपने लोगों को यही बोलते थे, इंडियंस को बोलते थे कि हमें हमेशा अहिंसा और सत्य के मार्ग पर चलना है, नॉन वायलेंस बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है, हिंसा बिल्कुल नहीं करनी है, वायलेंस नहीं करना है हमें, ठीक है। वायलेंस वायलेंस वायलेंस, याद आ गया केजीएफ का डायलॉग है ना। तो violence violence violence, I hate violence but violence likes me that I will do the violence, ठीक है, तो मैं करूंगा और करता हूं क्योंकि वो मुझे पसंद करती है। तो ये वही वायलेंस है, गांधी जी ने कहा कि वायलेंस क्रिएट नहीं करना है, ठीक है। तो हमें आ, इसी बीच क्या करते हैं कि इंडियंस एक पुलिस स्टेशन था जिसमें 22 पुलिसमैन थे। तो अपने गुस्से की वजह से, क्योंकि किसानों पर बहुत ज़्यादा हाई टैक्स इम्पोज किया हुआ था, किसानों की ज़मीन हड़पी हुई थी ज़मींदारों ने, इंटरेस्ट बहुत लगाया हुआ था, तो लोग गुस्से में भरे बैठे हुए थे, ठीक है। अब वो भी अपना गुस्सा किसी न किसी तरह तो निकालेंगे। तो उन्होंने क्या किया, सारे गांव वालों ने इकट्ठे मिल करके, पुलिस स्टेशन था गांव के अंदर, चौरी चौरा के अंदर, जो कि गोरखपुर में था, ठीक है। कहाँ पर? ये गोरखपुर में है, राइट, ये गोरखपुर में है। तो गोरखपुर में ये चौरी चौरा इंसिडेंट होता है, पुलिस वालों को जिंदा बंद करके उसके अंदर, पुलिस स्टेशन के अंदर जिंदा उसको आग लगा देते हैं, पुलिस वाले मर जाते हैं, ठीक है, ओके। अब क्या आता है कि गांधी जी 1928 में, गांधी जी क्या होता है 1928 में एक और इंसिडेंट होता है। अभी हम कहाँ पहुंचे हैं, 1922 पर पहुंच गए हैं, जो गांधी जी से रिलेटेड है। हो गया 1922 तक। अब हम क्या करते हैं, बात आती है 1928 की। देखो अगर पूछा जाए कि साइमन कमीशन कमेटी बनी कब थी, जो ब्रिटेन में बनी थी, उस पर मतलब वो बनकर तैयार हो गई थी ट्वेंटी, अ, 1927 में, लेकिन वो इंडिया कब आती है तो आ जाएगा 1928। दो बातें बताइए, बनी कब थी 27 में और इंडिया कब आती है 1928 में। तो Simon Commission, uh, uh, in the year of 1928 there was a anti Simon Commission movement in which Lala Lajpat Rai was brutally the lathi charge and later the substitute to it. अब स-, जैसे ही साइमन कमीशन इंडिया आता है, अब पूछोगे साइमन कमीशन क्या है बच्चे? साइमन कमीशन वो था जो इंडिया का पॉलिटिकल फ्यूचर डिसाइड करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से वहां से कमेटी आती है, जिसमें एक, अ, सर जॉन साइमन थे और उसके साथ में 3-4 लोग और थे, ठीक है। तो ये इंडिया का पॉलिटिकल फ्यूचर डिसाइड करने के लिए आ रही है और उसमें इंडियन को, किसी भी इंडियन को शामिल नहीं किया गया उसमें। अब कोई आप ये सोचो कि आपका कोई फ्यूचर डिसाइड कर रहा है और आपसे पूछते भी नहीं कि आपको करना क्या है, आपको डॉक्टर बनना है, आपको टीचर बनना है, आपको क्या बनना है, वो आपसे नहीं पूछ रहे हैं। आपका डिसाइड, आपका फ्यूचर डिसाइड कर रहे हैं वो लोग जो बिल्कुल अननोन है, वो हमारे घर के भी नहीं है, वो हमारे रिलेटिव्स भी नहीं है, कोई दूसरा ही है। तो सरासर इनजस्टिस है, आपसे कम से कम पूछना तो चाहिए था। सेम यही काम हुआ कि साइमन कमीशन जो कमेटी आती है तो उसमें एक भी इंडियन को शामिल नहीं किया गया और इसीलिए प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं और इस भीड़ को, इस भीड़ को लीड कर रहे थे लाला लाजपत राय। जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने देखा कि अब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो गई और उनके बाहर से ही वो नारेबाजी चलने लगती है कि Simon Commission go back, Simon Commission go back, और उनको इंडिया के अंदर एंटर भी नहीं करने दिया, बाहर की बाहर से ही भगा देते हैं। इस भीड़ को, जनता की भीड़ को लीड कौन कर रहे थे? लाला लाजपत राय। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया कि लाठी चार्ज का ऑर्डर दे दिया कि तुम जाओ, लाठी डंडे बरसाओ और किसी तरह से इन प्रोटेस्टर्स को दबा कर आओ, भगाओ इनको यहाँ से।
लाठीचार्ज कर देते हैं। अब एक पुलिस ऑफिसर थे जिनका नाम था सांडर्स, जिनका नाम था सांडर्स, उनकी एक लाठी लाला लाजपत राय के सर पे लगती है और वो इतने ज़्यादा इंजर्ड हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं, क्योंकि किसी सॉफ्ट पॉइंट पर, पॉइंट पर लगी थी वो, और उनके लगने से लाला लाजपत राय की डेथ हो जाती है ऑन द स्पॉट, राइट। और फिर बाद में इन्हीं से बदला लेंगे भगत सिंह, क्योंकि भगत सिंह लाला लाजपत राय को अपने फादर की तरह से ट्रीट करते थे, अपने पिता की तरह मानते थे, और फिर ये बदला लेंगे उससे, राइट। तो ये था साइमन कमीशन का, ठीक है। The year of 1928, political activist started the uh, Brewing India. 1929 Congress session होता है। 1929 में, 1929 में कांग्रेस का एक सेशन होता है लाहौर में। बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट डेट है ये, ठीक है। लाहौर में सेशन होता है जिसके अध्यक्ष कौन थे, प्रेसिडेंट थे आ, कौन, आ, पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस इस सेशन में पूर्ण स्वराज की डिमांड को रखा गया, डिक्लेयर कर दिया, प्रोक्लेम कर दिया कि इसमें जब तक हम पूर्ण स्वराज नहीं पा लेते हैं तब तक हम ना तो चैन से बैठेंगे और ना बैठने देंगे। Was proclaimed as the motto and 26 जनवरी 1930 को रिपब्लिक डे ऑब्जर्व किया जाता है। देखो 30 है ना ये, और 26 जनवरी, अब ये ऑथ टेकिंग तो ले ली थी 1929 में जिसके प्रेसिडेंट जवाहरलाल नेहरू जी थे, राइट। और 1930 में क्या होता है, 26 जनवरी 1930 को रिपब्लिक डे ऑब्जर्व्ड किया जाता है, क्योंकि पहली बार इसको यहीं पर सेलिब्रेट किया गया था 26 जनवरी को, तभी से हमारी 26 जनवरी को एक रिपब्लिक डे मनाया जाता है, ठीक है। गणतंत्र दिवस, दांडी द सॉल्ट मार्च। अब थोड़ा सा यहाँ पर बात कर लेते हैं दांडी द सॉल्ट मार्च, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे। दांडी से क्वेश्चन हमेशा आते हमेशा आते हैं। दांडी पर शॉर्ट नोट भी आ सकता है और दांडी पर जो है वो आपका CUET में भी क्वेश्चन पूछा जा, जा चुका है बहुत बार, ठीक है, बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है इस पे। तो हम क्या करते हैं, अब आगे की कहानी डिस्क्राइब करते हैं। After the Republic Day observance, Gandhi ji announce his plan march to break salt law. देखो गांधी जी ने ऑब्जर्व किया कि सॉल्ट जैसी बेसिक फूड आइटम जो होता है, बेसिक नेसेसरी थिंग जो होती है, उस पर भी उन्होंने टैक्स लगाया हुआ है। ये तो सरासर इनजस्टिस है, क्योंकि नमक जैसी चीज पर तुम लोगों ने कानून लगाया हुआ है, तुम लोगों ने टैक्स कर लगाया हुआ है, ये तो बहुत ही गलत चीज है, इसको तुम ब्रेक कर दो। उन्होंने अपनी अपील से कहा लेकिन वो नहीं माने। तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि गांधी जी ने इस सॉल्ट मार्च को, इस सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने के लिए, इस सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने के लिए एक मार्च पास करते हैं, ठीक है, एक कैंप, एक मार्च पास करते हैं, मतलब एक यात्रा निकालते हैं और प्रोटेस्ट करते हैं कि या तो तुम ये टैक्स हटा लो, नहीं तो फिर हम इसको अपने आप बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
अब गांधी जी ने क्या किया, अपने 78 फॉलोवर्स के साथ में, कितना बच्चे यहाँ से क्वेश्चन देखो, यहाँ से कुछ ऐसे क्वेश्चंस बता रही हूं मैं जिसकी वजह से, हाँ, जिस जिसकी वजह से तुम्हें यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। गांधी जी ने ये जो दांडी मार्च है बच्चे, साबरमती आश्रम से, मैंने क्या कहा, साबरमती आश्रम से अपनी दांडी मार्च स्टार्ट करते हैं। कहां से? साबरमती आश्रम से, ठीक है, साबरमती आश्रम से, जो कि कहां पर है? अहमदाबाद में, साबरमती आश्रम। इस आश्रम से गांधी जी अपने 78 वॉलंटियर्स के साथ में, अपने 78 फॉलोअर्स के साथ में ये दांडी यात्रा स्टार्ट करते हैं। और गांधी जी ने क्या किया, 24, 24 डेज तक इस अपनी दांडी यात्रा को आ, चलाए रखा, ठीक है। तो गांधी जी इसी बीच जिस गली, जिस गांव से, जहां जहां से पास ऑन होते, फॉलोअर्स इनके साथ साथ में बढ़ते जाते। लेकिन बच्चे यहाँ पर एक चीज जो नोटिस की गई वो ये थी कि फर्स्ट पार्टिसिपेशन हुई थी यहाँ पर विमेन्स की। इससे पहले किसी भी मोमेंट पर विमेन्स ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, क्योंकि देखो सॉल्ट जो होता है वो एक बेसिक थिंग्स होती है जो कि हर घर में चाहिए होता है, और इसको महिलाएं बहुत अच्छी तरीके से जानती हैं, मतलब फीमेल, क्योंकि उनको किचन का काम करना होता था, तो इसकी ज़्यादा इंपॉर्टेंस वही समझ सकती है। तो ये भी इस मोमेंट में आगे बढ़ चढ़कर भाग लेती हैं। तो पहली बार विमेन्स की पार्टिसिपेशन इस मोमेंट में देखी गई थी। तो गांधी जी ने अराउंड 24 डेज तक इस पे जो है वो आ, अपनी मार्च पास करते रहते हैं। टोटल जो है वो 10 माइल्स, कितने पर डे वो 10 माइल्स चलते थे, तो टोटल उन्होंने कितने माइल्स कवर किए? 240 माइल्स। ये भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, 240 माइल्स कवर करते हैं। और गांधी जी ने ये जो साबरमती आश्रम से जो अपनी या, आ, अपनी ये जो मार्च पास किया था, ठीक है, दांडी मार्च, तो ये किया था सिक्स्थ अप्रैल, ट्वेल्थ मार्च, कब किया था? ट्वेल्थ मार्च 1930 को। ये साबरमती आश्रम से इन्होंने स्टार्ट किया और दांडी कब पहुंचते हैं? दांडी पहुंचते हैं सिक्स्थ अप्रैल 1930 को, राइट, सिक्स्थ अप्रैल 1930 को। तो 12 मार्च से सिक्स्थ मार्च टोटल 24 डेज हो गए। पर डे वो 10 माइल्स चढ़ते थे, तो कितने कितने हो गए? 240 माइल्स हो गए। तो इस तरह से वो दांडी पहुंच करके और उन्हीं के जो सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी उन्हीं के सामने सॉल्ट लॉ को ब्रेक करते हैं, नमक बना करके, जैसे सी वाटर होता है ना उसको स्प्रेड करके, और गांधी जी ने इस नमक कानून को बिल्कुल ब्रेक कर दिया। तो ये क्या था बच्चे? ये था हमारा दांडी मार्च, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं significance of the Dandi march. अब इसका सिग्निफिकेंस क्या होगा दांडी मार्च का? इससे पूरी दुनिया की नजर गांधी जी पर आकर टिक जाती है कि गांधी जी का अब अगला कदम क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, पूरी नजर टिक जाती है, ना सिर्फ इंडिया के लोगों की, ना सिर्फ पॉलिटिकल लीडर्स की, बल्कि पूरे वर्ल्ड में गांधी जी एक ऐसी पर्सनालिटी बन जाते हैं कि नेक्स्ट इनका स्टेप आउट क्या होगा, नेक्स्ट ये क्या स्टेप आउट करेंगे, तो ये उनकी क्यूरियोसिटी बन जाती है। तो द्विवेदी मार्च, ये क्या है? दांडी मार्च ठीक है। Dandi March was very significant at least the three reason. तो इसके थ्री रीजंस निकलते हैं इसके सिग्निफिकेंट के। It brought the Mahatma Gandhi and India to attention the world. तो इससे पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में गांधी जी का अटेंशन बढ़ जाता है। It was the first movement in which the women participated and really very notable. ठीक है, कमला देवी, यहां से क्वेश्चन आएगा आपका, डेप्थ में अगर पूछ लिया जाएगा तो आएगा Kamala Devi Chattopadhyay, a socialist leader, persuaded the Gandhi ji not to restrict movement for man alone, कि आप अकेले क्यों, मतलब मैन ही क्यों पार्टिसिपेट करें, हम लोग क्यों नहीं कर सकते हैं। तो कमला देवी इनकी फर्स्ट वुमेन, uh, पार्टिसिपेशन बन, पार्टिसिपेंट्स बनती है। Many women including the Kamala Devi broke the salt and liquor. Liquor law क्या होता है जान गए ना, ये तो जान गए होंगे। लिक्वर शॉप्स क्या होती हैं कि औरतों ने क्या किया, सबसे मेन फसाद की जड़ ये लिक्विड शॉप्स हैं, उनको तोड़ फोड़ डाला, बॉटल्स फोड़ डाली, उनको तोड़ फोड़ मचा दिया, लाठी डंडे से पत्थरों से, बिल्कुल जो वाइन शॉप्स होती हैं उसको तोड़ फोड़ मचा दी, उसको बिल्कुल ही डिस्ट्रॉय कर दिया। Third and the most significant was the was that this movement was forced British to realize that Raj would not be last forever, कि बहुत टाइम नहीं है कि हम अपने अपने स्वराज को अचीव कर सकेंगे, कि हमें फ्रीडम मिलेगी। अब हम चुप नहीं बैठेंगे, अब हम दब्बू दब्बू टाइप के नहीं रहे हैं, अब अब हम लोग आगे बढ़कर दिखाएंगे और इस ब्रिटिश कॉलोनियल पीरियड को यहाँ से रिमूव करेंगे। क्लियर है? नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करता है क्विट इंडिया मूवमेंट। बच्चे यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं क्योंकि ये चैप्टर बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको, इसकी डेट्स को स्पेशली मैं कह रही हूँ अच्छे से लर्न करना है। क्विट इंडिया मूवमेंट क्या था बच्चे? क्विट इंडिया मूवमेंट जैसे कि आपको हिंदी में पता ही होगा, भारत छोड़ो आंदोलन। After the failure of the Cripps mission, Gandhi ji started to quit India movement. Gandhi ji ने क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट किया। कब किया बच्चे? अगस्त 1948 में। कहाँ से? बॉम्बे से। यहाँ से दो क्वेश्चन बन गए आपके। कहाँ से किया? बॉम्बे से। बॉम्बे से किया और कब किया? अगस्त 1948 में। इमीडिएटली क्या होता है? Immediately Gandhi ji and other senior leader were arrested. Gandhi ji और दूसरे सीनियर लीडर को अरेस्ट कर लिया जाता है, उनको uh, जेल में डाल दिया जाता है, ठीक है, जेल में डाल दिया जाता है। But younger activist organise the strike and the act the sabotage all over the country. Quit India movement being the mass, अब ये quit India movement mass movement बन जाता है, भारत छोड़ो। गांधी जी ने इसी में कहा कि करो या मरो का नारा दिया था, डू एंड डाई का जो है स्लोगन दिया था कि या तो तुम करो, ठीक है, अपने देश के लिए, अपनी कंट्री के लिए कुछ सेक्रीफाइस कर सकते हो तो करो, और सेक्रीफाइस करोगे तो तुम चाहे मारे भी जाते हो तो कोई गम मत करना। तो गांधी जी ने इसी में ही ये डू और डाई का कंसेप्ट दिया था।
During this time the Congress leader were in jail, ठीक है, इस मोमेंट के दौरान कांग्रेस लीडर जेल में थे। Jinnah and the other Muslim League leader work the patiently, Jinnah और दूसरे जो मुस्लिम लीडर्स थे वो पेशेंसली इसको लीड करते हैं। Its influence in Punjab and Sindh where it the scarcely any presence. तो यहाँ पर पंजाब और सिंध में बड़ी जोर शोर से इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया जाता है। जून 1944 में Gandhi ji was released from the prison. तो 1944 में गांधी जी को रिलीज किया जाता है प्रिजन से। Later he held the series meeting with the Jinnah to sort the differences. और बाद में जो हिंदू मुस्लिम का जो कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, झगड़ा चलता रहता है, फिर गांधी जी ने क्या किया, इसमें मुस्लिम लीडर्स के साथ मीटिंग कर करके और फिर इसको प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने की कोशिश की। क्योंकि 1940 में क्या होता है, 1940 में मोहम्मद अली जिन्ना ने 1940 में मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान की डिमांड रखी थी। किसके सामने, किसके सामने रखी थी? पाकिस्तान की डिमांड रखी थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने कि तुम जा तो रहे हो, साथ में हमारा भी कुछ भला कर जाओ, हमें एक अलग नेशन बनाना है, हम हिंदुस्तान में नहीं रहेंगे, हम इंडिया का पार्ट बनकर नहीं रहेंगे, उसमें मिलकर नहीं रहेंगे, तो हमारी एक अलग दुनिया होनी चाहिए, हमारा एक अलग नेशन होना चाहिए, और वो होगा पाकिस्तान। ठीक है, वो क्या होगा? पाकिस्तान, राइट। तो ये क्या था बच्चे? ये था क्विट इंडिया मूवमेंट। ठीक है, the last heroic days of Mahatma of Mahatma Gandhi. अब कुछ बच्चों के मन में ये आ रही होगी कि मैडम ने गांधी इरविन पैक्ट नहीं बताया। आ, कुछ बच्चों के दिमाग में और मैम ने आ, ये जो आ, कौन सा था ये पूना पैक्ट, ठीक है, कि ये नहीं बताया। तो बच्चे देखो, गांधी इरविन पैक्ट जो होता है, गांधी इरविन पैक्ट में इरविन की तरफ से ये बोला गया कि आ, आप अपने इंडियंस को बोलो कि वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हमसे, मतलब हमारी तरफ से वो पार्टिसिपेट करें, ठीक है, वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करें। और बोला गया गांधी जी की तरफ से 11 डिमांड्स रखी गई कि नमक पर से कानून हटा दिया जाए, राइट, हमारे पॉलिटिकल प्रिजन को जो आप लोगों ने वो किया हुआ है, प्रेजेंट किया हुआ है, उनको रिलीज कर दिया जाए। तो इस तरीके से तुमने जो इनजस्टिस किया हुआ है इंडिया के ऊपर, उसमें से कुछ डिमांड को मान लीजिए, हम आपकी बात मान लेंगे, आप हमारी बात मान जाइए, ठीक है। तो उस टाइम में तो इरविन ने हाँ कर दिया, ओके कर दिया, यस कर दिया। तो गांधी जी ने अपने कहे के मुताबिक इंडियन सोल्जर्स को उनकी तरफ से भेज दिया। तो जब ये वर्ल्ड वॉर खत्म होता है, राइट, ये जब वर्ल्ड वॉर खत्म होता है तो क्या होता है, गांधी जी को इसी गांधी जी को जब ये बताया गया, मतलब ये उनको लगा कि अब उनकी बात को लाइटली लिया जा रहा है और इरविन अपनी बात से बैकआउट कर रहे हैं, ठीक है, तो गांधी जी ने जोर शोर से फिर अपने मूवमेंट्स लॉन्च कर दिए। इसके लिए इसी बीच में तीन कॉन्फ्रेंस मीटिंग होती है, ठीक है, इसी बीच में थ्री राउंड टेबल वो होती है, कॉन्फ्रेंसेस होती है। तो फर्स्ट राउंड टेबल कब हुई थी बच्चे? फर्स्ट राउंड टेबल हुई थी फर्स्ट राउंड टेबल हुई थी 1930 में, सेकंड कब होती है 1931 में, और थर्ड कब होती है 1932 में। तो ये 32 में। तो इस तरीके से गांधी जी को सेकेंड राउंड टेबल में बुलाया जाता है according to the Irwin and Gandhi agreement, Gandhi Irwin pact. Gandhi ji वहां जाते हैं सेकेंड राउंड टेबल में पार्टिसिपेट करने के लिए, जो कि तीनों ही राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज लंदन में हुई थी। तो गांधी जी की बात को यहाँ पर ना तो सुना गया, ना उनको बोला गया कि तुम भी अपना प्रपोजल रखो। किसी तरह का गांधी जी जैसे गए थे वैसे के वैसे आ गए, बड़े मायूस सेड होकर के आ गए। और फिर गांधी जी आकर के एक बड़े लेवल पर अपने मूवमेंट को स्टार्ट करते हैं। तो ये तो क्या था, गांधी इरविन पैक्ट था, राइट। अब क्या आता है, थोड़ा सा बात कर लेते हैं किसकी, पूना पैक्ट की। 1931-32 में पूना पैक्ट साइन होता है किस किस के बीच में, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के बीच में। सिचुएशन क्या थी कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सेपरेट इलेक्टोरेट करवा, सेपरेट इलेक्शन करवाना चाहते थे शेड्यूल कास्ट के लिए, ठीक है, एस टी एस सी वालों के लिए, राइट, माइनॉरिटीज के लिए, माइनॉरिटीज के लिए नहीं, एस टी एस सी वालों के लिए। तो ये जो हमारी आ, गांधी जी कहते थे कि अगर हमने इनको सेपरेट इलेक्शन करवाने दिए तो ये बिल्कुल अलग हो जाएंगे, तो कोई ऐसा बीच का रास्ता निकालते हैं जिससे सांप भी मर जाए, लाठी भी लाठी भी ना टूटे। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर माने नहीं, तो गांधी जी अपने अनशन पर लग गए। गांधी जी ने कहा कि मैं फास्ट अनटू डेथ ले रहा हूँ, यानी कि मैं जब तक कुछ खाऊंगा पीऊंगा नहीं जब तक मेरी बात को नहीं माना जाता। तो इधर से दोनों ही लीडर अपनी अपनी बात पर अड़े रहे। लास्ट में जब थोड़ा सा गांधी जी की तबीयत बिगड़ने लगी ना खाने पीने की वजह से, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने रिजर्वेशन की डिमांड को रखा कि ठीक है, हम सेपरेट इलेक्शन नहीं करवाते हैं, तो अगर इनकी रिजर्वेशन फिक्स करा देते हैं कि गवर्नमेंट ऑफिसेज में इनकी अपनी एक रिजर्वेशन के कोटे पर ये लोग रिक्रूट हो सकेंगे, इसलिए इनको अपलिफ्ट होने का एक मौका मिलेगा, चांस मिलेगा, तो दोनों का यहाँ पर एग्रीमेंट हो जाता है। तो इस तरीके से ये गांधी पूना पैक्ट था, जो कि किस किस के बीच हुआ था, पूना पैक्ट, ठीक है। ये पूना पैक्ट जो था वो लॉर्ड गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच में था, जो कि हुआ था 1931 में, ठीक है, पूना पैक्ट, राइट। अब क्या करते हैं, the last heroic days of Mahatma Gandhi. Gandhi ji के लास्ट डेज कैसे थे बच्चे, ठीक है, गांधी जी के लास्ट डेज कैसे थे। Gandhi ji mark the day the independence twenty fourth hour for the freedom struggle ended with the division of the, जब ये हिंदू मुस्लिम का डिवीजन हो गया तो गांधी जी नहीं चाहते थे कि हिंदू मुस्लिम का जो है वो बंटवारा हो जाए, तो गांधी जी ने बहुत कोशिश की इसके लिए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। In the month of the September और अक्टूबर की बात है, Gandhi ji went around the hospital and refugees camp giving the consolation of the, जब हिंदू मुस्लिम का बंटवारा होता है तो गांधी जी मतलब बंटवारे के दौरान जितनी भी इंजरीज हुई थी, जितने भी लोग घायल हुए थे, एक दूसरे से बिछड़ गए थे, तो गांधी जी उनके कैंप में जा जाकर उनको सांत्वना देते हैं। He appealed to Sikh, Hindu, Muslim to forget the past. उन्होंने अपील की, यार तुम भूल जाओ ना पास्ट क्या था, कि क्या पास्ट था, हम लोग पहले एक थे ना, तो तुम उनको याद करो, अच्छी बातों को याद करो, अभी तुम क्या झगड़ा हुआ था, क्या हुआ था, इसको भूल जाओ। एंड एक्सटेंड हैंड, और तुम एक दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, कॉपरेशन का मतलब कॉपरेशन की जो फीलिंग है वो आगे बढ़ाओ और साथ में शांति को स्थापित करो। At the at the uh, at the baking of the Gandhi ji and the Nehru, Congress pass resolution on the right of the minority. तो गांधी जी के कहने पर नेहरू, गांधी जी एंड नेहरू क्या करते हैं, कांग्रेस में एक रेजोल्यूशन पास करते हैं और वो रेजोल्यूशन क्या था कि हमें माइनॉरिटीज को राइट्स देने हैं, क्योंकि अगर माइनॉरिटीज के बेस पर ही ये झगड़े दंगे फसाद हो रहे हैं तो हम इसको खत्म ही कर देते हैं ना, उनके लिए रिजर्वेशन कर देते हैं। तो इनके लिए मतलब रिजर्वेशन नहीं, इनको माइनॉरिटी माइनॉरिटीज को भी एक तरह से राइट्स दिए गए कि तुम्हें भी आगे रखकर तुमसे भी ओपिनियन ली जाएगी और तुम भी गवर्नमेंट ऑफिसेज में रिक्रूट होगे। In further said the party had never expected the partition but it has been forced to it. ठीक है, फर्दर सेड द पार्टी, तो देखो पार्टी ये चाहती थी, मुस्लिम लीग खासकर ये चाहती थी कि नहीं हमें किसी भी हाल में हिंदुस्तान के साथ काम नहीं करना है, हम लोग अल, अलग अपनी एक अपनी कंट्री बनाएंगे और फिर उसमें क्या करते हैं, एक अलग तरीके से अपनी दुनिया बसाएंगे। There are the different sources which history, the national movement and the political career of Gandhi ji be uh, reconstructed. तो गांधी जी के हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट किया गया, ठीक है, गांधी जी की हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट किया जा किया गया। तो गांधी जी के आ, मतलब लास्ट मोमेंट पर जब गांधी जी की डेथ हुई थी, कब गांधी जी की डेथ होती है? थर्टी जनवरी थर्टी जनवरी 1948 को, राइट, थर्टी जनवरी 1948 को। 47 में बंटवारा हो गया था, गांधी जी इस तरह से लोगों से मिल रहे थे, उनको सांत्वना दे रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया कि बंटवारा हो गया था और होकर ही रह गया, ठीक है, हो ही गया। तो गांधी जी डेली की तरह जैसे मंदिर जाना होता था तो मंदिर से बाहर आए तो वहां पर नाथुराम गोड नाथुराम गोडसे की गोली का शिकार हो जाते हैं और फिर वो शॉर्ट हो जाते हैं और फिर वो मर जाते हैं, ठीक है, उनकी डेथ हो जाती है। There are different sources of which, तो गांधी जी के हमें काफ़ी सारे ऐसे रिसोर्सेज मिले, उनके लेटर्स मिले, उनकी बायोग्राफीज मिली, उनके जो भी वो मीटिंग्स करते थे वहाँ पर उनका रिकॉर्ड मिला। तो इससे हमें गांधी जी के बारे में काफ़ी कुछ पता चलता है, राइट। और फिर ये इसको हिस्ट्री में मेंशन किया गया। राइटिंग थी, गांधी जी की स्पीच थी, तो सारे रिकॉर्ड जो है वो हमें मिले और इस वजह से गांधी जी की हिस्ट्री को हम जान पाए थे। Many letters written to individual, कुछ लेटर्स ऐसे भी तो गांधी जी ने पर्सनली इंडिविजुअली लिखे थे, ठीक है, but they were also meant for the public and the language letter was shaped by the awareness that might be publish. और कुछ लेटर्स ऐसे ऐसे थे जो लोगों को अवेयर करने का काम करते थे, जैसे उनकी स्पीच बहुत मोटिवेशनल होती थी, इनकरेज करते थे लोगों को पार्टिसिपेट करने के लिए कि हमें ब्रिटिशर्स को इस तरह से यहाँ से भगाना है, ये वो करना है। तो काफ़ी सारे ऐसे प्रूफ मिले हमें।
राइट। तो बच्चे ये था, ठीक है, गांधी जी, गांधी जी, गांधीयन एरा और Gandhi ji and the nationalist movement. उम्मीद करती हूँ कि सारी चीज़ें आपको क्लियर होगी, क्योंकि ये एक क्विक रिवीजन था, वन शॉट रिवीजन था। तो एग्जाम में जाने से पहले इसको अच्छी तरीके से आप पढ़कर जाइएगा, क्योंकि ये को, ये जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, ठीक है। और उम्मीद करती हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। और हाँ, ये जो आपका CUET का ये जो स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि कब होगा, तो बच्चे CUET का स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है वो ट्वेंटी सिक्स फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को होगा सुबह ग्यारह बजे। तो इस स्कॉलरशिप टेस्ट, टेस्ट में जरूर जरूर से पार्टिसिपेट कीजिएगा, क्योंकि इसमें हिस्ट्री के भी क्वेश्चन आएंगे, इससे आपकी हिस्ट्री और ज़्यादा प्रिपेयर हो जाएगी। आप ये देख पाओगे कि कितना आपने अचीव किया, क्योंकि अभी आपको आपका CUET का एग्जाम भी देना है। तो इस तरीके के अगर टेस्ट आप अटेम्प्ट करते हो तो इससे आपकी स्टडी में, आपकी प्रिपरेशन में और ज़्यादा एक अच्छी तैयारी करके जा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन, ये आप जो टेस्ट होने वाला स्कॉलरशिप टेस्ट, तो ये होगा, डेट नोट डाउन कर लो, ट्वेंटी सिक्स फेब 2023 को सुबह ग्यारह बजे। और जो टॉप जो ट्वेंटी स्टूडेंट होंगे इसमें स्कॉलरशिप टेस्ट में जो टॉप ट्वेंटी आएंगे उनका names will be shown in the on the app, तो उनका नाम जो है वो अड्डा की ऐप पर शो किया जाएगा। आपको CUET के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी आ रही है, कोई भी एक्स वाई जेड कुछ भी आपको पूछना है CUET के रिगार्डिंग, तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है सी, अब बोर्ड एग्जाम के बाद आपका CUET आएगा, तो बच्चे इसकी प्रिपरेशन आप पहले से ही कर लो, क्योंकि देखो सिलेबस सेम है, ठीक है, और एनसीईआरटी ही आना है, इसलिए आप इन बैचेस के थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसकी प्रिपरेशन से आपको CUET प्लस बोर्ड एग्जाम दोनों में ही आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। मैं तो कहती हूँ महापैक वाला जो आपका ये ऑफर है ना, ये बच्चे दी बेस्ट है। क्यों दी बेस्ट है? क्योंकि इसमें आपको फिजिकल बुक भी दी जाएगी जो आपके बोर्ड एग्जाम में भी काम आएगी। उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, पीडीएफ है, लाइव क्लासेस है, सब कुछ इस महापैक में है। तो एक बार अपने महापैक में एनरोल कर लिया, that means कि आपके जो CUET के बार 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 बैचेस आते रहेंगे, तो आप उन बच्चों के साथ जो नए नए बच्चे आते रहेंगे, आप फ्री ऑफ कॉस्ट उनके साथ भी तैयारी कर सकते हो। दो, दो बार करोगे, तीन बार करोगे, चार बार करोगे, इस तरह से आप रिवीजन पे रिवीजन करते रहोगे। बस एक बार इस महा पैक में आपने आपको एनरोल करना है, और एनरोल करने के लिए जैसे आप कूपन कोड लगाओगे, तो कूपन कोड क्या लगाओगे आप, ये होगा आपका वाई फोर एट नाइन। तो इस कूपन कोड को अप्लाई करके आप पा सकते हैं पूरे सेवनटीन परसेंट का डिस्काउंट, ठीक है बच्चा, पूरे सेवनटीन परसेंट का डिस्काउंट। इसके अलावा अगर आप मॉक टेस्ट लेना चाहते हैं, अगर आप सैंपल पेपर लेना चाहते हैं, अगर आप आर्ट्स की ई बुक लेना चाहते हैं, तो भी आपको कूपन कोड लगा करके मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। याद रख लो कूपन कोड वाई फोर एट नाइन।
चाहे जो भी कोर्स आप परचेज कर रहे हो, कोई भी बैचेस आप खरीदने जा रहे हो या कोई भी मॉक टेस्ट है, ई बुक है, कुछ भी खरीदने जा रहे हो, बस वाई फोर एट नाइन आपको कोड लगाना है, इस पर आप पा सकते हो मैक्सिमम डिस्काउंट। ठीक है, जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। कमेंट तो तुम करते नहीं हो, दो चार बच्चों को छोड़ करके, तो आपको कमेंट करके बताना है कोई भी क्वेरीज हो गई या आपको सेशन कैसा लगा, तो ये आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। Thank you very much, that's all from my side, bye bye.